भारत औस्ट्रेलिया के बीच टेस्स सेरीज धरमशाला में खेल जाई का मुकाबला स्टेडियम में शुरू हुई तयारी टीम इंडिया इस वक्त न्यूजलेंड के खिलाफ T20 सेरीज खेल रही है इसके तुरंद बाद भारती टीम को अस्ट्रेलिया के खिलाफ 4 मैचे की टेस्स सेरीज खेलनी है बता दे कि भारती टीम को सिरीज गरेलू मैदान पर खेलनी है और टीम मीडिया इसको लेकर तयार है शुरुआती दो मकाबलों के लिए टीम का एलान भी हो चुका है और भारत और उस्टेलिया की सिरीज फरवरी का महीने में 9 तारिक से शुरू हो जाएगी इस सिरीज का एक मुकाबला हिमाचल परदेश के खुबसूरत मैदान धरमशाला में खेला जाएगा इस स्टेडियम को लेकर धरमशाला और साथ हिमाचल परदेश किरकेट एस्टेशेशन ने तयारियों को शुरू कर दिया है HPCA के अध्यक्ष आर्पी सिंग ने 13 कमेंटियों का गठन किया है और अविवार को इसकी बैठक भी गुराई गई इसमें अलग-लग जिम्दारियां भी सभी को सौपी गई है और मुकाबले को सफलता पूर्वक करवाया जा सके और एक बहतरिन तरीके से भवे आयोजन हो सके इसी की तयारियों को लेकर मिटिंग हुई बता दें कि HPCA की प्रात्मिक्ता मैच का सफल आयोजन है और इस पर HPCA के तमाम अध्यक्ष लोगों ने तमाम पदादिकारियों ने माना है कि यह नाक का सवाल है बता दें कि सीरिस का दूसरा मुकाबला एक मार्च से शुरू हो जाएगा 25 फरवली को सभी टीमें धरमशाला पहुच जाएंगी मुकाबले को लेकर 26-28 तारीक को टीमें प्रैक्टिस करेंगी और 1 मार्च से 5 मार्च के बीच यह मुकाबला खेला जाएगा टीम के स्वागत के लिए 8 सदस्य कमेटी का घठन किया गया है हाउसक्यूपिंग कमेटी में 4 सदस्य और 6 सवम सेवी लोग रखे गए हैं सुरक्षा कमेटी में 5 सदस्य को रखा गया है साथी 6 सवम सेवी इस कमेटी में होंगे कैटरिंग कमेटी में 4 लोगों को रखा गया है मीडिय कमेटी में 2 लोगों को रखा गया है इसके अलावाद सचीव अविनाश परमार ने काया है कि टेस्ट माच के लिए 13 कमेटियों गठन इसी वज़े से किया गया है कि सफलता पूर्वक मुकाबला पूरा हो सके और धरमशाला का ये मैदान एक भवे आयोजन का गवा बन सके बैराल भारती टीम आउस्टेलिया के खिलाव मुकाबला खेनने के लिए उतर रही टीम इंडिया के लिए वोल्ट आश चैंपेंशिप के लेहा से ये सिरीज काफी महत्पूर है आपके जो कुछ राय है कमेंट करके जरू बताएं वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरू सब्सक्राइब करें नमस्कार